I am proud to be the Muslim from Shivaji Nagar. It doesn't matter who is going to kill me. मैं BJP गवर्नमेंट को पसंद करता हूँ। ओपनली मुस्लिम राइवल अगेंस्ट टोटली दुश्मन पार्टी है।
तो आप इतने नाराज़ हैं, फिर भी BJP को वोट देंगे?
बेहतर है चोर के हाथ में चाबी देना, वो कम से कम माल की हिफाजत करेगा। इसलिए पसंद कर देंगे, वो खुले अटैक करती है, कांग्रेस बगल में रहकर करती है। ओवैसी साहब किधर मिला, कभी बंगाल में सीट मिल के वोट मिल गया उधर जाते हैं, कभी हैदराबाद में तेलंगाना में मिल गया, तो वो अपनी सीट के भूखे हैं, अपनी शोहरत के भूखे हैं। अगर उनको मुसलमानों से मोहब्बत होती है तो सारे मुल्क के मुसलमानों को लेकर चलते हैं। सिर्फ हैदराबाद में तेलंगाना में बसने वाला ही मुसलमान है क्या? BJP के पास सिवाय अगेंस्ट द मुस्लिम कोई प्रोपोगंडा होता आप बताइए मेरे को, तरक्की के नाम पे, डेवलप के नाम पे, रिजर्वेशन के नाम पे।
हमारे देश में चुनावों को लोकतंत्र का महापर्व कहा जाता है और ये महापर्व पाँच साल में एक बार आता है। कई बार ऐसा भी होता है कि पाँच साल से पहले ये महापर्व आ जाता है और इस महापर्व में शामिल होने वाले जो भी लोग हों, बड़े से बड़े या आम से आम लोग, हर आदमी का वोट एक बराबर होता है। ऐसे में हम पहुँचे हैं Karnataka Election, जहाँ पर चुनाव हो रहे हैं, इस इलेक्शन को कवर करने पहुँचे हैं और कर्नाटक की राजधानी Bengaluru में मैं और मेरे सहयोगी यहाँ पहुँचे हुए हैं और हम दोनों कुछ लोगों से बात करेंगे, चुनावी मुद्दों को समझेंगे, जानेंगे और ये कोशिश करेंगे समझने की कि कर्नाटक की राजनीति में कितने उतार चढ़ाव जो हैं वो लोग स्वीकार करते हैं कि नहीं। और इसीलिए ये बैंगलोर का शिवाजी नगर इलाका है, बेहद पुराना इलाका है और यहाँ पर जो पुराना मार्केट है, यहाँ तमाम सारे जो लोग हैं, इन लोगों से बात करके यहाँ के चुनावी मुद्दों को भी समझेंगे, लोगों की दिक्कतों को भी जानने की कोशिश करेंगे और ये भी समझेंगे कि इस बार चुनाव में लोगों का मूड क्या है। तो आप देखिए, ये शिवाजी नगर का बिल्कुल मेन इलाका है और यहाँ पे कुछ लोग हैं। सर, क्या नाम है आपका?
के एच इम्तियाज़ अहमद।
इम्तियाज़ भाई, आ, क्या करते हैं?
मैं नंदिनी मिल्क ऑथराइज डीलर हूँ फ्रॉम कर्नाटका।
नंदिनी को लेके तो बड़ा विवाद हो रखा है।
ये जो है पॉलिटिकल चल रहा है बस। हमारे स्टेट में बहुत अच्छा सप्लाई है नंदिनी का, रेट कंट्रोल है, जिसे माइनॉरिटीज़ को या लोकल मुकामी लोगों को कोई तकलीफ़ नहीं है। सिर्फ अमित शाह एंटर होने की वजह से सियासी दबाव पड़ने के ऊपर नंदिनी के ऊपर दबाव पड़ रहा है।
तो ये आ, आपको लगता है वाकई में विवाद है कि अमूल आ जाएगा तो नंदिनी को नुकसान होगा, या फिर जो है आ, सही में ऐसा लगता है कि हो जाएगा अगर अमूल आ जाए?
अमूल ब्रांच से हेड ऑफिस से ही बैंगलोर डेयरी ऑफिसर जाके ट्रेनिंग लेने के बाद बैंगलोर डेयरी को डेवलप किया है। डेवलप करने के बाद हमारे स्टेट में सर्विस बहुत अच्छी थी, रेट कंट्रोल था, पब्लिक के लिए फैसिलिटीज़ थी। अभी इसका रेट तो टोटल ऑल ओवर इंडिया में बहुत ज़्यादा है। कंट्रोवर्सी तो होगी ही होगी, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट BJP की है, स्टेट गवर्नमेंट भी BJP की है। ये लोगों के दोनों के दरमियान की टक्कर में यहाँ के गरीब और आम लोगों को तकलीफ़ होगी।
अच्छा, तो इस बार चुनाव का माहौल क्या है? मैं बिना लाग लपेट के आपको पूछ रहा हूँ कि इस बार क्या माहौल है?
इलेक्शन की बुनियाद ये है कि अभी रिलीजियस बेस के ऊपर हो रहा है। हिंदू का परसेंटेज ज़्यादा है, मुस्लिम का परसेंटेज ज़्यादा कम है, तो टोटली मुस्लिम एक जगह इकट्ठा ना होने की वजह से हिंदू वोटिंग ज़्यादा है और कुछ मिशनरी का प्रॉब्लम है, कुछ फाइनेंशियल हेल्प है सेंट्रल गवर्नमेंट से, इसमें वोट में कुछ भी गड़बड़ हो सकती है।
तो आपको ऐसा लगता है कि
बिल्कुल यकीनन लगता है।
और मुस्लिम का वोट इकट्ठा क्यों नहीं हो पाता आपको?
मुस्लिम वोट इकट्ठा इसलिए नहीं होता कि हमारे को वोट में वोट कमिश्नर जो है वो डिवाइड कर देता है। एक एरिया रहता है, एक एरिया रहने के बाद चार गली को चार वोट देता है। लेफ्ट राइट की एक काउंसलर को जाती है, राइट एक गली को एक काउंसलर को जाती है, सेंट्रल स्ट्रीट एक काउंसलर को जाती है। ये लोग इकट्ठा होने की बुनियाद पर वोट का परसेंटेज माइनॉरिटी का डिवाइड हो जाएगा। इस बुनियाद के ऊपर इलेक्शन कमिश्नर कुछ बिके हुए ऑफिशियल इस तरह का डिसीजन लेते हैं।
तो आपकी बातचीत से ऐसा लग रहा है कि आप बिल्कुल ये मान रहे हैं कि BJP सारी बेईमानी कर रही है।
भी ऐसा नहीं कि हर पार्टी भी ये करते, कुछ BJP ज़्यादा है इस मामले में। कोई पार्टी दूध की धुली हुई नहीं है। सभी इलेक्शन के लिए अपनी सीटों के लिए, जैसे कि मुकामी सियासी मुस्लिम लीडर अपनी सीट ना मिलने की वजह से कांग्रेस से बगावत कर कर वो कोई जनता दल चले गए, कोई बीजे, इन्हें ना पार्टी से मोहब्बत है ना मुल्क से मोहब्बत है। ये लोग सिर्फ अपनी सीट के भूखे हैं।
आप किसको पसंद करते
मैं BJP गवर्नमेंट को पसंद करता हूँ। वो अपनी मुस्लिम राइवल अगेंस्ट टोटली दुश्मन पार्टी है, जिसे सियासी डर नहीं लगता, उससे सेफ जा सकते हैं हम।
हैं? एक मिनट, अभी आप कह रहे हैं BJP ये सब कुछ करती है और आप BJP को सपोर्ट भी करते हैं,
करती है, सपोर्ट भी करते हैं, इसलिए कि वो खुली दुश्मन है हमारी। ट्रिपल तलाक की खुली दुश्मन है, थ्री सेवेंटी की दुश्मन है। तो मैं आप इसको ले लीजिए, अब हिजाब का ले लीजिए, मुसलमानों को टोटली इससे लासी पहुंचा है। कभी किसी मामले में रिजर्वेशन, अभी कर्नाटका में रिजर्वेशन नौकरी कैंसिल कर दी है। आप ये बतलाओ कि 1947 से अब तक रिजर्वेशन की बुनियाद थी, अभी क्यों वो बुनियाद रिलीज़ हुई है? सिर्फ महज आप हिंदुओं के वोट को खुश करने के लिए? क्या हमारा हक नहीं बनता? हम भारतीय नहीं हैं?
तो आप सटायर कर रहे हैं कि आप BJP को पसंद करते हैं?
पसंद करें, exactly, no doubt about, no doubt, बिल्कुल ओपनली और फ्रैंक।
सही में करते हैं, सटायर कर रहे हैं?
मैं प्रॉमिस करता हूँ, मैं BJP कैंडिडेट को वोट दिया हूँ घर पर, इसमें मैं मल्लेश्वरम ऑफिस में मैं जाके उससे बात कर रहा हूँ, कर्नाटका प्रेसिडेंट मोहसिन खान से बात करके मैं सीट भी पूछा हूँ, काउंसलर की सीट देने के लिए।
आप कह रहे हैं BJP नुकसान भी करती है मुसलमानों का और आप पसंद भी करते हो, वोट भी करते हो।
इसलिए पसंद कर देंगे, वो खुले अटैक करती है, कांग्रेस बगल में रहकर करती है। कांग्रेस रिजर्वेशन पॉलिसी दिला दी न्यूज़ की बुनियाद पर, आज से पंद्रह साल पहले उर्दू बुलेटिन डाल दी, बोल के हमारे लाखों रुपए की प्रॉपर्टी जला दी है, के जी एन पूरा बस चला दीजिए। ये एक होता है खुला दुश्मन, एक होता है बगल का दुश्मन। आप खुले दुश्मन को एतबार कर सकते हैं, BJP खुला दुश्मन है हमारा, तो हम उस पर एतबार कर सकते हैं, डिफेंस कर सकते हैं। कांग्रेस से आप डिफेंस नहीं कर सकते, सिर्फ डिपेंड कर सकते हैं। Can depend only, not a defence.
अच्छा
Lot of difference between depend and defence.
अच्छा, कांग्रेस ने ऐसा क्या गड़बड़ किया मुसलमानों के साथ कि आप इतने नाराज हैं?
आज़ादी से ले लीजिए, मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के ऊपर फायरिंग, गोल्डन टेम्पल के ऊपर फायरिंग, देवबंद के ऊपर फायरिंग मीसा का कानून, खतना का कानून नसबंदी का कानून संजय गांधी के पीरियड में, शिलान्यास पूजा कांग्रेस गौर में में बाबरी मस्जिद शहीद कांग्रेस के दौर में, अरुण नेहरू के दौर में मूर्तियाँ रखी गई। सिवाय कांग्रेस के नुकसान के मुसलमान को फ़ायदा कब कोई लीडर आगे बात करे।
राहुल जी तो चुनाव यात्रा, वो भारत यात्रा पे भी निकले थे इधर भी।
वो तो सियासी भारत गंडा अभी एक प्रोग्राम में चाहे वो BJP के हो, कांग्रेस में हो, लाखों लोग जमते हैं। क्या वो पार्टी की मोहब्बत से जमते हैं? कोई 500 के लिए, कोई 700 के लिए, कोई खाने के लिए, कोई टूर के लिए जमता है। इसका मतलब टोटली आप ये नहीं ले सकते कि वोट का परसेंटेज, वोट का परसेंटेज नहीं ले सकते आप। किसी पार्टी को भी आप कमिटेड नहीं कर सकते ये जीतेगा ये जीतेगा। ये सब शोर करने के लिए, इकट्ठा करने के लिए पैसे दे के लेके आते हैं।
अच्छा मोदी जी कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। ये नारा जो है इस पे मुसलमान यकीन करता है?
यकीन तो करते हैं लेकिन वो अमल नहीं करते। ज़बान का खर्च बहुत करते हैं। पंद्रह लाख में बैंक में अकाउंट में जमा देंगे। ये ज़बानी खर्च में इंदिरा, श्रीमती इंदिरा गांधी के बाद इतने काबिल और हॉनेस्ट लीडर नहीं है जो स्पीच देने के लिए। हमारे मुल्क के सेकेंड हॉनेस्ट लीडर हैं ये स्पीच के लिए ओनली, काम के लिए नहीं। वरना गैस सिलेंडर का रेट क्या था, हमारी इकनॉमिक पॉलिसी क्या थी, हमारा डॉलर रेट क्या था, हमारा रियाल रेट क्या था, आज हम कितना पीछे गए। आज ये गरीब सिलेंडर ले नहीं सकता। कांग्रेस के दौर में आठ सौ रुपये था सिलेंडर।
मोदी जी तो कहते हैं उज्ज्वला योजना में सबको गैस सिलेंडर कनेक्शन।
अभी इलेक्शन नज़दीक है, वो कुछ भी बोल सकते हैं, मैं भी बोल सकता हूँ। और चार असम्बली इधर इकट्ठा कर दूँगा, करके तो दिखाना चाहिए।
ऐसा आप अकेले सोचते हैं कि यहाँ के सारे मुसलमान सोचते हैं?
इस पर मैं किसी के ऊपर कमिट नहीं कर सकता। डेमोक्रेटिक कंट्री है, डेमोक्रेटिक पब्लिक है, हर एक की चॉइस अलग है, मेरी चॉइस अलग है। आप किसी के ऊपर भी निर्भर नहीं कर सकते कि ये यही बोलेगा। अभी आप बाजू में पांच आदमी को इंटरव्यू लेंगे तो वो पांच आदमी का डिफरेंट माइंड होगा, डिफरेंट मेंटालिटी होगी।
अच्छा आपने कहा कि BJP मुसलमानों की खुली दुश्मन है।
बिल्कुल इसमें नो डाउट।
ओवैसी साहब तो बोलते हैं कि वो मुसलमानों के सबसे अच्छे दोस्त हैं, उन पे यकीन होता है?
ओवैसी साहब किधर मिला, कभी बंगाल में सीट मिल के वोट मिल गया उधर जाते हैं, कभी हैदराबाद में तेलंगाना में मिल गया, तो वो अपनी सीट के भूखे हैं, अपनी शोहरत के भूखे हैं। अगर उनको मुसलमानों से मोहब्बत होती है तो सारे मुल्क के मुसलमानों को लेकर चलते हैं। सिर्फ हैदराबाद में तेलंगाना में बसने वाला ही मुसलमान है क्या? गुजरात में जला है रात दिन दंगे की बुनियाद के ऊपर, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में जला है, भिवंडी में जला है, तभी कहाँ थे भिवंडी? हज़ारों मुसलमानों का खून गया आज तक आज़ादी के बाद से। सिर्फ कभी रिलीजियस के नाम पे, कभी रामनवमी के नाम पे। किसी धर्म में है क्या खून रेजी? रामनवमी में है क्या खून रेजी करना? क्या श्री राम जी दिखाते हैं क्या दशरथ जी के पुत्र हैं वो? फिर से सीता मैया के लिए तो उन्होंने हुकूमत छोड़ दी माता जी के लिए। कभी वो दिखा सकते हैं कि आप रावण से जंग क्यों हुई? सिर्फ सीता मैया की इज्जत के लिए हुई ना। इंद्रजीत के लिए सर कलम क्यों गया गया? वो भाभी की खिदमत में नाराज़ था इसलिए। आप इंद्रजीत को देखिए, जड्डा जी को देखिए, ये रावण जी को देखिए, हर धर्म से आप बातचीत करिए, किसी धर्म में भी खून रेजी है क्या? सिर्फ आप वोट की बुनियाद में मुसलमानों का नाक कत्ल कर रहे हैं।
कभी दिल्ली की मस्जिद पे, कभी भिवंडी की मस्जिद पे, कभी इसी मस्जिद पे। मुसलमानों की मस्जिद ये ऐसा हो गया, लोगों को फुटबॉल का ग्राउंड हो गया है। जब चाहे चढ़े, झंडा लगा दिए, उतर दिए। ये हमारे सियासी लीडरों में दम होना पूछने के लिए, वो अपनी सीट के लिए, अपने पैसों के लिए, अपने सूटकेस के लिए हम को बेच रहे हैं।
अच्छा अब तो राम मंदिर बन रहा है वहाँ पे अयोध्या में।
अभी तो कोर्ट के फैसले को सारा मुल्क तस्लीम कर चुका, वो मुद्दा पुराना हो गया।
तो मतलब ये नहीं मानते हैं कि उसमें BJP की कोई ऐसा
वो तो पूरा कोर्ट के ऊपर आरबीआई का मैनेजर इस्तीफा क्यों दिया? मोदी की प्रॉब्लम ही को तो आरबीआई का मैनेजर इस्तीफा दिया। ये सवाल आप आरबीआई के मैनेजर से पूछिए, मैनेजर क्यों इस्तीफा दिया बोल के मुस्लिम पर्सन से क्यों पूछ रहे हैं आप? आप पूछिए आरबीआई मैनेजर से क्यों मोदी के दबाव में आपने ये दिया बोल के। चारों तरफ मुसलमानों का खून हो रहा है हर स्टेट में। राहुल जी नहीं थे ना स्टेट में, अभी फसाद नहीं हुई क्या कांग्रेस के स्टेट में? वहाँ मुसलमानों का खून नहीं हुआ क्या? क्या मुसलमान का खून पानी है क्या?
तो कोई ऐसी पार्टी है जो मुसलमानों का सही में पक्ष लेती है?
अभी क़यामत तक कोई पार्टी कोई लीडर वजूद में नहीं आएगा मुस्लिम का। क्यों बोले थे इसके लिए 1947 को जाना होगा आपको, जो मुस्लिम लीग के नाम से थी। केरला के दो एमपी आते थे, मैमन सेठ बनात वाला बोल के। ये श्रीमती इंदिरा गांधी की मेहरबानी, मुसलमानों को दोस्ती की आड़ में बाल ठाकरे साहब को छोड़ दिया, उसने कभी अरेस्ट नहीं किया। पेपर सामना निकला ना, क्यों नहीं अरेस्ट किया बाल ठाकरे को? वो मुसलमानों के खिलाफ लिखता रहा रात दिन। कानून एक सा तो सभी को एक ही है ना, भारत का कानून ना।
लेकिन आपने मुझे कंफ्यूज कर दिया है, आप मोदी जी को बिल्कुल कह रहे हैं गड़बड़ है,
नहीं देखो, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, अभी कोई मुझे मार रहा है तो डर होगा, डर होगा तो मैं अपना डिफेंस लेके जाऊंगा, ऐसा थोड़ी नहरता नहीं जाऊंगा। ये कांग्रेस वाले भरोसे पे नहरते बना के मारते, यही फर्क है। जिस दिन हमारे लोगों में मुस्लिम माइनॉरिटी में वोट की समझ आ जाएगी, किसी भी हुकूमत का हम तख्ता पलट सकते हैं।
तो ये समझ क्यों नहीं हो पा रही?
अभी तो उन्होंने ऊपर डिपेंड करता ना, किसी को एजुकेशन कम है, किसी को मनी का है, किसी को ड्यूटी का है, कुछ ना कुछ सभी की वीकनेस होती है। ऐसे नहीं कि सभी मेरे सर का हनस और परवाह, मेरा फैमिली ने रात को मर्डर हो गया तो परवाह नहीं मेरा, मेरे पीछे कोई रोने वाला नहीं। अभी इसके पीछे चार आदमी है, माँ है, बाप है, तो वो किसको पाल लेगा?
अच्छा, यहाँ मुस्लिम आरक्षण की भी बात चल रही थी कि मुस्लिम आरक्षण होगा, BJP वाले भी अलग अपना बयान दे रहे हैं कि ऐसा नहीं होने देंगे। लगता है कि मुस्लिम आरक्षण जो है हो
BJP के पास सिवाय अगेंस्ट द मुस्लिम कोई प्रोपेगेंडा हो तो आप बताइए मेरे को। तरक्की के नाम पे, डेवलप के नाम पे, रिजर्वेशन के नाम पे, किसी भी जाति धर्म के लिए श्री नरेंद्र मोदी सिंह जी ने अच्छा किया हो या आप बतलाइए। आप तो प्रेस रिपोर्टर हैं, चारों तरफ फिरते हैं, घूमते हैं, ये आप पहले बतलाइए मोदी जी ने किस जात को अच्छा किया। सिर्फ स्पीच अच्छे देते हैं। उनके साथी जो हैं तुम्हारे अमित शाह नहीं, वो और एक प्रेस में बार बार आते हैं कूद कूद के।
अमित शाह जी, संबित पात्रा।
संबित पात्रा उनके बेटे हैं, अमित शाह के बड़े बेटे हैं वो संबित पात्रा है ना। BJP का अगर कहेगी ये रात है तो वो कहेगी रात, मोदी जी की औलाद है वो। ये मेरा नाम इम्तियाज़ अहमद है, मैं शिवाजी नगर का मुस्लिम हूँ। I am proud to be the Muslim from Shivaji Nagar. It doesn't matter who is going to kill me. मैं अपनी जान की परवाह के बगैर मेरी कौम को मेरी जान की ज़रूरत पड़ी तो मैं देता हूँ।
तो आप इतने नाराज हैं फिर भी BJP को वोट देंगे?
आप करते क्या है आप बोलिए।
अगर इनकी पार्टी नहीं सत्ता पे नहीं रहेगी तो कांग्रेस के नाम पे और फसाद करते हैं। बेहतर है चोर के हाथ में चाबी देना, वो कम से कम माल की हिफाजत करेगा। अभी आप ये बतलाइए कि मोदी जी के 2014 से अभी तक कितने मेजर फसाद हुए, कांग्रेस के दौर में कितने मेजर फसाद हुए। ये क्या है, अभी हम चोर के हाथ में कीली दे रहे हैं, संभाल इसे बेटा, जब तक संभालता संभाल, जब लेके भागना मुल्क, अदानी को लेके भाग, अंबानी को लेके भाग, तेरी नाजायज़ औलाद जो जो है लेके भाग।
कांग्रेस में कोई ऐसा नेता है, कोई चेहरा आपको दिखता है जो टक्कर?
कांग्रेस में बहुत से काबिल लीडर हैं, इसकी पार्टी में फूट की बुनियाद पे मेजॉरिटी नहीं आ रही है। वो कांग्रेस में श्री सिद्धारामैया जी हैं, खारगे हैं, खिरगर हैं, फर्नांडिस जी हैं, ऐसे बहुत काबिल लीडर हैं जो इंदिरा गांधी के दौर से मुल्क और कांग्रेस को कुर्बानी दी है। अभी यहाँ कांग्रेस में सीट की दौड़ के अंदर कांग्रेस हार्ड हो रही है। अभी जनाब सी एम इब्राहिम साहब को आप सीट नहीं दिए, वो जनता दल कूद गए हैं। कांग्रेस की यहीं पे स्पीच दी है रोशन बेग, कांग्रेस इस्टेब्लिश गवर्नमेंट है बोल के, उनको सीट नहीं दिए, वो BJP की तरफ करके स्टेट की गवर्नमेंट गिरा दी है। हम लोग पेट पालू हो गए, कौम पालू होना, हम पहले मुसलमान होना, बाद वोट सब सोचना।
अच्छा, ऐसा लगता है थर्ड फ्रंट बन पाएगा नीतीश कुमार जी, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी और
मैंने तो नॉर्थ का कभी सीधे तौर से दौरा नहीं किया, एज ए टूरिस्ट मैं पूरा इंडिया और टोटली थर्टीन इंटरनेशनल कंट्री घूम के हूँ मैं, लेकिन ऐसा नॉर्थ में जो लगता है वो होता नहीं। अभी आप बंगाल चले जाइए, मोदी की लहर दौड़ी थी, लेकिन आई ममता बहन। इधर चले जाइए आप दिल्ली, लहर चल रही थी BJP की, इन्होंने तो बोले क्लीन सफाया करता हूँ, आम आदमी पार्टी आ गया। नॉर्थ का मैं रहने वाला नहीं हूँ, इसलिए वहाँ का माहौल।
नहीं, मैं तो थर्ड फ्रंट की बात कर रहा हूँ, उसमें केसीआर भी हैं, उसमें तमाम जो डीएमके के नेता हैं, एआईडीएमके के नेता हैं।
ये पहले मैं हिंदुस्तानी अवाम से दिल खोल के गुजारिश करूँगा, छोटी पार्टी को वोट मत दियो। ये लोग बड़ी पार्टी को नचाते हैं सीटें के लिए। कोई कांग्रेस या BJP, एक पार्टी को इकट्ठा करो, सिंगल रोटेट करो, तब मुल्क आगे आता है। अभी वो नीतीश कुमार चालीस सीट लेते हैं, इधर कांग्रेस से बारह सीट लेते हैं, केरला से बारह सीट लेते हैं। वो लेके क्या करते हैं, उसको ब्लैक करते हैं, हरासमेंट करते हैं, मुझे होम मिनिस्ट्री होना, मुझे फाइनेंस मिनिस्ट्री होना, ये सब डिमांड करते हैं। वो डिमांड की वजह से गवर्नमेंट बनाने के लिए वो कुछ को भी लगा। मैं टोटली हिंदुस्तानी भाई, सेक्युलर माइंड रखने वाले भाई से रिप्लाई करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, किसी भी एक पार्टी को टोटल मेजॉरिटी पे लाइए, ताकि बिल पास होने में, टैक्स बिल पास होने में हुकूमत को किसी किस्म की तकलीफ़ ना हो, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे BJP हो। आप आसानी से अच्छे कैंडिडेट को चुने, ये ना देखे कि वो BJP का है, ये ना देखे कांग्रेस का है, वो मुल्क की खिदमत करने वाला और सीट की खिदमत करने वाला हो, भले दलित क्यों ना हो।
तो ये वाला फॉर्मूला स्टेट्स में होना चाहिए कि सिर्फ लोकसभा चुनाव?
नहीं, सभी जगह होना चाहिए। यही तो होता है हमारी कांग्रेस बीस साल से हमारी गवर्नमेंट तीस साठ अठारह में डिपेंड है। जनता दल जो है चालीस पर आठ आती है, कांग्रेस साठ पर चार आती है, BJP नब्बे आती है। हमें हुकूमत चलाने के लिए एक सौ दस सीट होना, वो एक सौ दस सीट को जब शार्ट पड़ता है तो हम छोटी पार्टियों के आगे झुकते हैं। वो जैसे झुकते हैं वो पार्टी में ब्लैक करते हैं हमारे को, एमएलए सीट होना, काउंसलर सीट होना, ये सीट होना, वो मजबूर हो जाते हैं अपना सिक्का जमाने के लिए।
अच्छा, एक सवाल मैं BJP को लेके पूछूंगा। BJP ने योगी आदित्यनाथ जी को यहाँ पे स्टार कैंपेनर बनाया है, वो भी आ रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, डबल इंजन की सरकार बनवा रहे हैं, कैसे लगते हैं आप?
योगी योगी आदित्यनाथ जी जो है बहुत काबिल लीडर हैं पहले से, वहाँ मिनिस्टर रह चुके हैं। बस उनके बयानात जहरीले हैं। मैं आदित्यनाथ योगी जी से भी गुजारिश करूँगा, वो मुल्क और कौम को साथ लेकर चले। जितनी हिंदू की ज़रूरत है मुल्क को चलाने के लिए, उतनी मुसलमान की भी ज़रूरत है, दलित की भी ज़रूरत है। किसी एक ज़ात की बुनियाद पर आदित्यनाथ योगी जी वो हुकूमत नहीं चलेगी। हाँ खून रेजी तो चलेगी, खून रेजी जिसका पल्ला जहाँ भारी है वो भारी पड़ेगा। आप पुलिस की बुनियाद पे ले लीजिए, मिलिट्री की बुनियाद पे, कर्फ्यू की ले लीजिए, जिस जगह जो एरिया उसी तरह चलेगा।
अच्छा यहाँ भी अतीक अहमद का मामला चर्चा में है क्या?
अतीक अहमद का मामला यहाँ इतना ज़ोर पकड़ा नहीं है, वो सब शुमाली हिंदुस्तान में यहाँ अतीक अहमद के कोई फेवर नहीं। आपको पूरा दिन रात इंटरव्यू लेने से अतीक अहमद की स्पीच में कोई फेवर नहीं होगा।
हाँ तो आप लोग भी फेवर करते हैं जो बोल रहे हैं कि BJP हाँ?
बिल्कुल सही बोल रहे हो।
BJP खुली दुश्मन है इसलिए BJP को वोट दे देंगे।
आरक्षण निकाल दिया हमारा कर्नाटक से।
हाँ
हम चार परसेंट आरक्षण में थे कर्नाटका में, अभी ज़ीरो परसेंट पे आ गए हम।
हाँ हाँ हाँ।
तो किस बुनियाद पे निकाले हमारे को?
किस बुनियाद पर रिजर्वेशन कैंसिल कर सकते हैं आप?
हम्म हम्म
क्या हमारा हक नहीं है क्या? हम आज़ादी में हमारे बड़े खून नहीं दिए क्या?
हम्म
आज मिसाइल किसने बनाई?
हम्म
हाँ, टीपू सुल्तान ने अपनी नस्ल को बर्बाद किया, इंग्लैंड में उनके बच्चों को ले जाके रखा।
हम्म।
ये सब आदित्यनाथ योगी जी को तारीख पता नहीं होता क्या? सिर्फ राम जी गए थे, लक्ष्मण जी गए थे, धर्म सिंह गए थे, यही तारीख दोहरा दी है क्या आपको?
फिर भी आप BJP को वोट देंगे।
हाँ, मैं तो अभी बार बार आपको बोल रहा हूँ, खुला दुश्मन, खुला दुश्मन, खुला दुश्मन।
चाबी दे दो।
चाबी दे दो। वो अभी देखो मोदी जी के हाथ में चाबी रहने से पाँच साल सात साल में मेजर गलाटा नहीं हुआ, अक्का दुक्का हुआ, लेकिन ये चोर है ना, इसलिए संभाला बेड़ा है।
हम्म। अच्छा राहुल जी में कैपेसिटी है फ्यूचर में
राहुल जी पे अगर कैपेसिटी तो मोदी जी कभी घर को जाते थे, कैपेसिटी बिल्कुल लोग क्या स्पीच देना नहीं आता उसको।
प्रियंका जी?
Priyanka is a brilliant, is a brilliant.
वो हैं। उनको अगर कांग्रेस पूरी तरह से उनके ऊपर डिपेंडेंट हो जाए तो कुछ भला हो जाए।
वो उनका हाई कमान का अंदरूनी मामला है, हमको सजेशन दे सकते हैं।
मतलब आम आम आदमी आप तो वोट है ना आप आप वोट देंगे ना वोट।
हाँ, वोटर है, एक सीट आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। समझो इधर कांग्रेस एमपी भी मार ली, एमएलए भी मार ली, एक स्टेट भी मार ली, तो हमारे को चलाने के लिए 300 चिल्लर सीटें होना पड़ता है। उसमें लास्ट कंसेक्यूटिव 400 सीट मेजॉरिटी के अंदर BJP ले रही है अलाइंस के अंदर। अभी कांग्रेस का गुज़श्ता बार नब्बे सीट था, इस बार ना जाने अगर बढ़ाएगा तो 125 140 आएगा। Still as a complete government.
तो आप कह रहे हैं कि चाचा सही कह रहे हैं कि BJP खुली दुश्मन है इसलिए उसको वोट दे दो कांग्रेस को ना दो।
बिल्कुल सही बोल रहे हैं। नहीं, हम तो कांग्रेस को देंगे, बिल्कुल कांग्रेस हाँ दुश्मन हम BJP क्यों देंगे हम?
देंगे। BJP खुली दुश्मन है वो।
हमारा आरक्षण निकाल दिया, वो बोल रहे हैं हमारा वेपन बोल रहे हैं
हम्म, नहीं वो वो तो बोल रहे हैं BJP को माहौल कांग्रेस का है।
बल माहौल कांग्रेस का है।
क्या कहना आप तो यंग है।
हम तो कांग्रेस राहुल जी को ही वोट देंगे और राहुल जी के लिए काम भी करेंगे।
राहुल गांधी क्या है, बहुत अच्छी लीडर है राहुल गांधी।
हम्म
भारत जोड़ो यात्रा में तो हम हम तो कांग्रेस के लीडर हैं, स्टेट के लिए जनरल सेक्रेटरी एनएसयूआई के लिए है। हम तो राहुल जी के साथ बहुत घूमे हैं, हम कांग्रेस के नेता हैं।
अच्छा तो आप कांग्रेस के नेता हैं। हाँ thank you thank you इम्तियाज़ भाई मैं आता हूँ आपके पास।
Problem
तो देखिए यहाँ पर माहौल, पहला दिन, पहला एक इंटरेक्शन लोगों के साथ, और पहले इंटरेक्शन में एक ऐसे शख्स मिले जिन्होंने अपने दिल की बात खोल करके रख दी। उन्होंने कहा कि BJP खुली दुश्मन है और इसलिए उसको जिताना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जो दूसरी पार्टियां मुसलमानों के पक्ष में बात करती हैं वो मुसलमानों के खिलाफ हैं, ये उनका दावा है। और इसलिए BJP खुलकर के ये कहती है कि वो BJP मुसलमानों के दुश्मन है, इसलिए BJP को वोट दे दो। इस तरह का एक तर्क इम्तियाज़ भाई ने दिया। और तमाम ऐसे भी लोग हैं जो खुलेआम BJP के ख़िलाफ़ भी हैं, इसलिए माहौल गर्म है। और इस पूरे कर्नाटका में अभी क्या रंग है, क्या चुनाव का मिजाज है, क्या मूड है, ये समझने के लिए चलेंगे यहाँ से मैं और Roohani कुछ और जगहों पर बेंगलोर से भी आगे बढ़ेंगे और लोगों से बात करके जानेंगे कि आखिर कर्नाटक में इस बार कौन जीतेगा, कौन हारेगा और क्या चुनावी मुद्दे हैं जो आम जनता से जुड़े हुए हैं। ऐसे में चलते हैं, कुछ और लोगों से बात करते हैं, कुछ और मुद्दों को समझते हैं। फिलहाल देखते रहिए The Lallantop.